दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो देखिए, आज एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ सामने आई है। आरबीआई जो है वो अपनी ग्रेड बी की वैकेंसीज को लेकर सामने आया है। तो देखिए, न्यूज़पेपर में ये एक एडवर्टाइजमेंट जारी की गई है जिसमें कि आरबीआई ने अपनी ग्रेड बी की वैकेंसीज को अनाउंस किया है। तो आप देख सकते हो, सबसे पहले जो जनरल पोस्ट है वहाँ पे 270 वैकेंसीज है। उसके बाद में डीईपीआर के लिए 29 है एंड डीएसआईएम के लिए 23 पोस्ट यहाँ पे जारी की गई है। तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो रहेंगे वो यहाँ पे जनरल पोस्ट में अप्लाई करेंगे जिसमें 270 वैकेंसीज है। तो यहाँ पे सिर्फ एक एडवर्टाइजमेंट जारी की गई है जिसमें सिर्फ वैकेंसीज एंड इंपॉर्टेंट डेट्स बताई गई है, लेकिन जो डिटेल्ड जो हमारी नोटिफिकेशन रहती है जिसमें एजुकेशनल क्राइटेरिया जो है मेंशन रहता है और जो भी एज क्राइटेरिया रहता है, सारी चीज़ें एकदम डिटेल में वहाँ पे जो है नोटिफिकेशन में आपको दी जाएगी। और वो नोटिफिकेशन जो है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी से जो है कि आरबीआई की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपको मिल जाएगी। ओके, तो अभी हम डेट्स के ऊपर नज़र करते हैं कि कौन सी डेट्स रहेगी। तो जो हमारा रजिस्ट्रेशन है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जन से शुरू करके फिफ्टींथ ऑफ फेब तक कंटिन्यू रहेगा, ठीक है। और अगर एग्जामिनेशन की बात करें तो जो प्रीलिम्स की एग्ज़ाम होगी या आप कह सकते हो फेज़ वन की एग्ज़ाम, वो सिक्स्थ ऑफ मार्च को रहेगी। और जो मेंस की एग्ज़ाम रहेगी वो जो जनरल पोस्ट है उनके लिए जो मेंस की एग्ज़ाम है वो यहाँ पर है फर्स्ट ऑफ अप्रैल को रहेगी, ठीक है। और जो बाकी के ये दोनों पोस्ट हैं उनकी जो मेंस की एग्ज़ाम है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को शेड्यूल की गई है, राइट। तो देखिए, सिक्स्थ ऑफ मार्च को आपकी प्रीलिम्स की एग्ज़ाम्स रहेंगी, तो अभी से आप प्रिपरेशन को कंटिन्यू कीजिएगा ताकि आपकी एग्ज़ाम्स क्लियर हो पाए। तो मिलता है दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.